दोस्तों यहाँ पे आके अगर आप इसके ऊपर क्लिक कर देते हो तो google Chrome का जो Safe Search है यानी कि सेफ ब्राउजिंग है वो बंद हो जाएगी। अब बात आ जाता है यहाँ तक आपको किस तरीके से आना है, वही आपको इस video में दिखाएंगे डिटेल्सली एंड किस तरीके से प्रॉपरली आपको सेफ ब्राउजिंग यानी कि Safe Search Google Chrome के अंदर बंद करना है वो दिखाएंगे। तो यहाँ पे जो है मैं ऑलरेडी इसको ओपन करके रखा हूँ, तो आपको फिर से आपको दिखा देता हूँ यहाँ तक किस तरीके से आना है। तो google Chrome जो है उसको सबसे पहले हम लोग क्लोज कर लेते हैं, फिर google Chrome हम लोग ओपन कर लेते हैं। google Chrome open करने के बाद राइट साइड में आपको ट्रिपल डॉट यहाँ पे दिखाई रहा है, देख सकते हो। उस ट्रिपल डॉट के ऊपर आपको क्लिक करना होगा एंड यहाँ पे आपको दिखाई देगा सेटिंग्स, जैसे कि आप देख सकते हो सेटिंग्स। सिंपली आपको सेटिंग्स के अंदर जाना पड़ेगा। सेटिंग्स के अंदर जाने के बाद आपको थोड़ा सा यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करना होगा एंड यहाँ पे जो बेसिक्स वाला सेक्शन है उसके अंदर प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी ये वाला टैब आपको देखने को मिल जाएगा। सिंपली इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे तो सिक्योरिटी वाला जो टैब है इसके अंदर सेफ ब्राउजिंग आपको देखने को मिल जाएगा, जैसे कि देख सकते हो यहाँ पे सेफ ब्राउजिंग, इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा। अब यहाँ पे तीन ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है, जैसे कि पहला वाला जो है इनहेंस प्रोटेक्शन, इसके अंदर काफ़ी सारा जो डेंजरस थ्रेट्स वगैरह होता है वो जो है ऑटोमेटिकली आपका google Chrome वो सारे के सारे वेबसाइट को बंद कर देंगे एंड उसके अंदर आप एंटर नहीं कर सकते हो। फिर आ जाते हैं स्टैंडर्ड प्रोटेक्शन, मतलब थोड़ा बहुत प्रोटेक्शन आपको उसके अंदर देखने को मिल जाएगा वेबसाइट के अंदर। एंड लास्ट वाला जो है नो प्रोटेक्शन, मतलब google Chrome आपको किसी भी तरीके का प्रोटेक्शन प्रोवाइड नहीं करेगा एंड आप जो चाहते हो Safe Search को बंद करना वो इसी से होगा। तो सिंपली इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा एंड यहाँ पे टर्न ऑफ के ऊपर आपको क्लिक करना होगा। जब आप टर्न ऑफ के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये बेसिकली अब बंद हो चुका है google Chrome का Safe Search। तो इसी तरीके से आप बेसिकली google Chrome का सेफ ब्राउजिंग यानी कि Safe Search Android mobile के अंदर आप बंद कर सकते हो। तो I hope ये video जो आपके लिए थोड़ा सा भी हेल्पफुल रहा और आपको लगता है वीडियो हेल्पफुल है, इन्फॉर्मेटिव है, तो आपका जो फ्रेंड्स है सबसे पहले उसके साथ इस video को शेयर कर दीजिएगा एंड साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करके जो ऑल नोटिफिकेशन बटन देंगे उसको प्रेस कर दीजिएगा। Thank you so much watching this video. Keep sharing, keep watching, keep liking Digital Pundit.